हेलो दोस्तों, मैं हूं Sunita, welcome back SB Vlog में आप सबका स्वागत है। आज मैं टिप्स नहीं दोस्तों, आइडिया शेयर करूंगी। पुरानी सिंथेटिक की जो साड़ी होती है, साड़ी का कुछ बनाने वाली हूं और ये जो फटा हुआ टूटा हुआ टेबल है इसको भी मैं ठीक करूंगी और इस तरह की आइडिया मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ताकि हर कोई कर सके, यानी कि कोई भी सिलाई मशीन कुछ भी नहीं लगेगा, हाथों से ही ये हो जाएगा दोस्तों। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक पुरानी साड़ी जो एक तरफ बहुत साल पहले से पड़ा हुआ था। आज मैं इसको काम में लगाऊंगी। तो मैं जिस टेबल का क्लॉथ करने वाली हूँ उसको पहले इस तरह से माप कर लेनी है, क्योंकि हमें यहाँ पे लेंथ लेना है अपने टेबल के हिसाब से। तो साड़ी की जो आंचल होती है तो मैंने आंचल का ही इस्तेमाल करूँगी इस ऊपर की साइड के लिए। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से थोड़ा सा कट करनी है और इस तरह से ये निकल आता है साड़ी। और ये जो पाड़ है इसको काटना पड़ेगा, नहीं तो ये नहीं निकलेगा दोस्तों। तो चलिए ये तो कट हो चुका है। तो आंचल की एक साइड से मैंने कट कर लिया है, तभी भी ये थोड़ा बड़ा है। तो ये जो दोनों साइड पाड़ है साड़ी का, तो पाड़ को दोनों साइड से निकालूंगी, यानी कि एक तरफ से कट करके नहीं निकालूंगी, दोनों साइड की जो पाड़ है दोनों साइड से ही मैं निकाल लूँगी ताकि बाद में हम इसको आ, किसी में इस्तेमाल कर सके। तो चलिए अब जो सिंथेटिक की साड़ी है वो तो ज़्यादा पतले होते हैं तो टेबल के लिए अच्छा नहीं रहेगा, इसीलिए मैंने इसका नीचे में लाइनिंग के हिसाब से ये जो चाल की बोरी होती है तो इस बोरी का इस्तेमाल करूँगी। तो मैंने पूरा बोरी को ही डाल दिया है, यानी कि जो डबल है तो डबल ही रखा है, इसको कट नहीं किया है। तो चलिए अब इसके ऊपर मैंने इसको फैला दिया और बोरी भांज किया हुआ था इसीलिए मैंने इसको आयरन कर दिया ताकि हमें सिलाई करने में कोई दिक्कत ना हो और सिलाई करने के बाद आ, किसी भी जगह फोल्ड ना होकर रहे, इसीलिए मैंने आयरन कर लिया है दोस्तों। अब इसमें पिन अप करना है तो सबसे पहले मिडिल में मैंने पिन कर लिया है इस तरह से और फिर चारों ओर पिन कर लूँगी। अगर किसी के पास पिन ना हो तो आप सेफ्टी पिन से भी कर सकते हो, क्योंकि महिलाओं के, हर महिलाओं के पास तो सेफ्टी पिन होता ही है, तो सेफ्टी पिन से भी करने से भी चलेगा। अब देखिए इसको मैंने करूँगी सिलाई। अब सिलाई करने में कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि मैंने इसमें पिन अप कर लिया है। अब चलिए चारों ओर इसको अच्छे से सिलाई करने कर लेनी है अच्छे से, यानी कि जो रान सिलाई होती है ये तो कोई भी कर सकता है दोस्तों। अगर आपके पास मशीन है तो आप मशीन से कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने लिया है एक बड़ा वाला सुई और धागे से इस तरह से धागा उसी कलर का हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, कपड़े की कलर की जो धागे होते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ताकि ज़रा सा भी ऊपर से नहीं दिखे।
अब जो मैंने साड़ी के जो किनारे है इस तरह से मैंने जला ली है, क्योंकि साड़ी का किनारा मैंने फोल्ड नहीं किया है और ये फोल्ड ना करने से भी चलेगा, कोई बात नहीं है ये, क्योंकि इसके ऊपर और भी सिलाई लगेगी। अब देखिए दोस्तों, जो नीचे की झूल करने वाली हूँ तो अब उसके लिए पाड़ की तरफ से इस तरह से आ, ले लेनी है। तो मैंने करीब इतना ही लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हो जितना आप नीचे झूल करना चाहते हो। तो थोड़ा सा कट लगाया और पूरा साड़ी को इस तरह से निकाल लूँगी। जो पाड़ होती है तो पाड़ का ही मैं इस्तेमाल करूँगी ताकि दिखने में ज़्यादा अच्छा रहे, इसीलिए। तो अब यहाँ पे मैं एक बात और बोलना चाहूँगी, जहाँ पे हम लोग टेबल रखते हैं तो वॉल के साइड ही रखते हैं। तो मैंने जो नीचे झूल बनाऊँगी तो वॉल की साइड के लिए मैं आ, मैंने नहीं करूँगी, उधर ऐसे ही छोड़ दूँगी प्लेन। और तीन तरफ मैं झूल के लिए पाड़ को कट किया है। तो जितना आपका टेबल का लेंथ हो इधर से उधर तक, तो दोनों साइड लंबा साइड जो है दोनों साइड जितना हो और एक तरफ जो सामने तरफ हो उतना, तो सब कुल मिलाकर जितना होगा उससे तीन गुना ज़्यादा पाड़ को लेनी है। यानी कि नीचे के नीचे के लिए जो मैं कपड़ा लिया है उससे तीन गुना ज़्यादा लेनी है। तो मैंने तीन साइड झुलाऊंगी, इसीलिए तीन गुना। अगर चारों साइड देते तो पाँच गुना ज़्यादा इस कपड़े को लेना पड़ता, यानी कि इस पाड़ को लेना पड़ता दोस्तों। तो मेरे बोलने से अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए मैंने कपड़ा को तो कट कर लिया है, अब कर लूँगी सेट। जो ऊपर के लिए मैंने तैयार किया था उसी आंचल को, तो उसमें इसको सेट करनी है। तो उससे पहले जो करूँगी वो है, जिस तरफ मैंने कट किया है उस तरफ थोड़ा सा सिलाई कर लूँगी। तो ये कोई भी कर सकता है दोस्तों, राम सिलाई। तो अगर आप ऐसे करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो आप एक साथ भी इस इस सिलाई को कर सकते हो। तो चलिए पहले मैं इसको पहले सिलाई कर लेती हूँ, उसके बाद मैं बताती हूँ कि अगर ये सिलाई ना करना चाहो तो क्या करोगे। तो इस सिलाई को किस तरह से करना है थोड़ा सा देख लीजिए स्किप ना करके, क्योंकि ये अच्छे वाले कपड़े अगर आप कट करोगे तो अगर अच्छे से नहीं देखोगे तो कपड़ा बर्बाद हो सकता है। इसीलिए मैं कह रही हूँ बार-बार, अगर आप करना चाहो तो वीडियो को अच्छे से देख लेना, आ, आ, और फिर आप सेव करके रख भी सकते हो। तो चलिए अब इस तरह से मैंने सिलाई कर लिया है, ये देखिए दोस्तों। और इस तरफ से ऐसे होगा।
तो पूरा को इस तरह से आ, मैंने कर लूँगी, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने कर लिया है और इसकी लेंथ उतना ही होना चाहिए जितना आ, मुझे करना है तीन साइड, तभी इतना फोल्ड करोगे, यानी कि छोटा ना हो इस कपड़ा फोल्ड करने की वजह से। तो इसको, इस बात को भी ख्याल रखना चाहिए। तो मैंने पहले इसको सिलाई किया है। अगर आप ना चाहो तो सिलाई पहले नहीं भी कर सकते हो। यहाँ पे जब हम सेट करेंगे तो इस तरह से फोल्ड कर कर के भी आप सिलाई कर सकते हो। सुई धागे से मैं करने वाली हूँ। तो दोनों जो ऊपर की पार्ट मैंने कट किया था तो वो भी सीधा और ये भी सीधा अंदर रहेगा और उल्टा साइड दोनों की ही बाहर रहेगी। ये देखिए दोस्तों, ठीक इस तरह से। अब पहले मैं इसको पिन अप कर लूँगी ताकि ज़रा सा भी कहीं पे कम ना पड़ जाए, यानी कि छोटा ना हो जाए। तो इसीलिए मैंने पूरा को पहले पिन अप कर लूँगी तीन तरफ, एक तरफ तो नहीं लगाने वाली हूँ। और ये इतना अच्छा एक टेबल क्लॉथ बनके तैयार होगा कि आप सोच भी नहीं सकते हो। अगर इसको हम बाज़ार से ख़रीदने के लिए जाएं तो बहुत सारा पैसा हमारा खर्च हो सकता है। तो दोस्तों, मैंने आ, कोई आप सबके साथ वीडियो शेयर करने के लिए ये वीडियो नहीं किया है, मैंने खुद के लिए किया है और वही आप लोगों के साथ शेयर किया है। और इस तरह की बहुत सारी चीज़ हमें बनाने में अच्छा लगता है। हम ये पहले से ही करते हैं, यानी कि मेरी शादी के पहले से भी मैं ये काम करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। तो चलिए दोस्तों, इस तरह से मैंने पूरा को पिन अप कर लिया है। अब इसमें लगाऊंगी सिलाई। तो यहाँ पे भी मैंने लिया है एक बड़ा वाला सुई और धागा और इस तरह से सिलाई कर लूँगी। मैंने पहले सिलाई इसलिए किया था ताकि ये जो फोल्ड फोल्ड होकर रहेगा, तो अगर एक साथ सिलाई करूँगी तो करने में थोड़ा दिक्कत होता, क्योंकि ये हाथों की सिलाई है दोस्तों, इसलिए पहले मैंने उसी को फोल्ड फोल्ड करके सिलाई कर लिया था। तो चलिए पूरा इस तरह से मैंने सेट कर लिया है तीनों साइड, एक साइड नहीं किया है ताकि वो वॉल की साइड रहेगा इसीलिए। अब जो टेबल टूटा हुआ है, ये जो प्लाई है ये उठा हुआ है, तो मैंने इसको ग्लू गन से भी लगा सकती हूँ, लेकिन इसको ग्लू गन से नहीं लगाऊँगी दोस्तों, क्योंकि कभी-कभी ग्लू गन भी छूट जाता है। और ये टेबल थोड़ा बहुत पुराना हो चुका है, इसीलिए ये ज़्यादा दिन तक नहीं रखने वाली हूँ, इसीलिए इसको इस टेप से मैंने ऐसे सेट कर लिया। तो इससे भी अच्छा होता है ये जो मार्किंग टेप होती है या फिर कोई भी टेप होती है, ब्लैक टेप होती है, उससे भी ये जुड़ जाता है।
तो चलिए इस तरह से मैंने जुड़ा लिया है। अब ये तो नहीं दिखेगा क्योंकि इसको ढकने वाली हूँ और जिस तरफ मैंने इस झूल को नहीं लगाया था वो वॉल की साइड दे दिया है। इस तरह से मैंने टेबल क्लॉथ किया है। इस इसी तरह से दोस्तों टीवी का भी कवर कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया होता है। ये जो झूल दिया है मैंने एक साइड टीवी की कवर करने के लिए, मिडिल में भी दो तीन इस तरह से झूल दे सकते हो, बहुत ही बढ़िया लगता है। और कैसा लगेगा इस टीवी में भी इस कवर मैं दिखाऊंगी। तो ये देखिए दोस्तों, ये टेबल क्लॉथ बनके तैयार हो चुका है और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो। और इस तरह से जो मैंने हाथों में सिलाई किया है, अगर आ, लगता है कि आ, मशीन में सिलाई करने से बेटर होगा तो दस रुपया दे के सिलाई कर भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इस तरह से आप टीवी की कवर भी कर सकते हो दोस्तों। ये देखिए मैंने बिछा के दिखाया है। तो आज के लिए बस इतना ही। अच्छा लगे तो छोटा सा एक लाइक they देना दोस्तों। आज के लिए बस।